नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों। Bigg Boss सीजन 16 के घर से आउट हो चुकी हैं सुंबुल तौकीर खान। सुंबुल तौकीर खान घर से बेघर होने के बाद उन्होंने सबसे पहले हमारे न्यूज चैनल से बात करते हुए चौंकाने वाला खुलासा किया और साथ ही साथ ऐसे ऐसे स्टेटमेंट्स दिए हैं जो कि आपको पूरी तरह से हिला देंगे। क्या क्या खुलासा किया सुंबुल तौकीर खान ने अपने इंटरव्यू में, चलिए आपको बताते हैं दोस्तों आज के खास रिपोर्ट में। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel quick TV news को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो सबसे पहले Quick Tv News को आप सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन के घंटे को नहीं दबाया है दोस्तों आपने, तो बेल आइकन के घंटे को आप जरूर दबा लें। चलिए आपको बताते हैं आज के खास रिपोर्ट में यही सारी की सारी बात। सुंबुल तौकीर खान जो है घर से बेघर हो चुकी हैं और होते ही उन्होंने हमारे न्यूज़ चैनल से बात करते हुए उन्होंने चौंकाने वाला खुलासा किया, जिसमें उन्होंने सबसे पहले हमने उनसे सवाल किया कि ग्रैंड फिनाले के कुछ ही दिन पहले आपका इविक्शन, आप इसके बारे में क्या कहना चाहते हो सुंबुल? इसके बाद सुंबुल ने कहा कि आ, मुझे पता था और मुझे, मैं जब नॉमिनेट हुई थी इस हफ्ते घर से बेघर होने के लिए, साथ ही साथ शिव ठाकरे और स्टैन भी नॉमिनेट हो चुके थे, मुझे काफ़ी बुरा लगा था। और अगर मुझे बहुत ज़्यादा बुरा तब लगता जब शिव और स्टैन में से कोई निकल जाता, लेकिन हाँ मैं ऐसी ही हूँ, मुझे बुरा लगता तब, लेकिन अब मुझे बुरा नहीं लगा। मैं खुशी-खुशी जो है मैं इस घर से जो है मतलब Bigg Boss के घर से मैं बाहर आई हूँ। ये बात जो है वो कहते हुए नजर आएंगी दोस्तों सुंबुल तौकीर खान। और साथ ही साथ सुंबुल तौकीर खान जो हैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा जो हैं वो रोते हुए आ, मतलब रोते नहीं हंसते हुए नजर आए। इसके साथ ही साथ जब हमने उनसे पूछा कि आपके अकॉर्डिंग टॉप टू कंटेस्टेंट कौन है, तो उन्होंने यहाँ पर शिव ठाकरे का नाम लिया, शिव ठाकरे का एक का नाम लिया और कहा शिव ठाकरे जेन्युइन है और मैं बहुत बार टूटी हूँ इस घर के अंदर, क्योंकि मुझे मेरे, मेरे लिए इस तरह का एक्सपीरियंस जो था पहली बार था। मेरे पापा ने इससे पहले मुझे कहीं और जो है वो नहीं भेजा था, जहां भी भेजा वो साथ गए थे, लेकिन चार महीने मैं घर के बाहर रही हूँ और ये मेरे लिए कंप्लीट नया एक्सपीरियंस रहा, नया जर्नी रहा और ये जर्नी जो है मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा कारगर साबित होगा। और जितने भी फैंस ने मुझे वोट्स किया उन सारे के सारे फैंस को मैं मतलब तहे दिल से जो है शुक्रिया अदा करती हूँ। इसके बाद निमृत कौर आलूवालिया के बारे में क्या आप कहना चाहेंगी, ये सवाल हमने पूछा, तो निमृत कौर आलूवालिया सही हैं, लेकिन वो गेम के पॉइंट ऑफ व्यू से कई मामलों में जो है वो सोचती हैं। जैसे कि उन्होंने आ, मतलब कैप्टन बनाने को लेकर या फिर टिकट टू फिनाले टास्क को लेकर जो लड़ाई हुई थी निमृत और सुंबुल के बीच में, मतलब मेरे बीच में, उसमें उन्होंने अपना फ़ायदा देखा था, मेरा फ़ायदा नहीं देखा, जो कि पूरी तरह से जायज़ है, क्योंकि इस स्टेज पर जो है वो आ चुके हैं लोग कि यहाँ पर कुछ भी एक गलत फैसला जो है उन पर भारी पड़ सकता है। तो यहाँ पर सब लोग अपना गेम खेलने आए थे, लेकिन हाँ, मैं गेम से ज़्यादा इमोशंस को मैंने वैल्यू किया इस घर के अंदर, ये बात जो है वो बोलते हुए नजर आए। साथ ही साथ प्रियंका चहर चौधरी के बारे में भी उन्होंने कहा कि वो भी बहुत ही अच्छी लेडी हैं, बहुत ही अच्छी लेडी हैं। स्टार्टिंग में मेरी उनसे दोस्ती थी और हाँ, बीच में थोड़े बहुत लड़ाई मनमुटाव जो है ज़रूर हुआ, लेकिन हाँ, हमारे बीच में इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं आया। इसके बाद जब हमने उनसे पूछा कि आपके इविक्शन का असली कारण क्या है, तो उन्होंने शालीन भनोट का नाम लिया। शालीन भनोट का नाम लेते हुए कहा कि मैं उनसे कभी मिलना नहीं चाहूँगी, उसकी शक्ल तक नहीं देखना चाहूँगी, जिसने मेरे और मेरे पापा के इमोशंस की कदर नहीं की। और ये बात जो है वो बोलते हुए नजर आई यहाँ पर सुंबुल तौकीर खान। ये सारा का सारा स्टेटमेंट जो है वो देते हुए, जारी करते हुए नजर आई दोस्तों। तो ये कितने ज़्यादा आप एक्साइटेड हैं इस बात को लेकर, कमेंट के ज़रिए आप हमें ज़रूर बताएं। और अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel Quick TV News को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो Quick Tv News को आप सब्सक्राइब करना ना भूलें बिल्कुल भी।